नमस्कार दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हमारे देश में नई आपकी राष्टी सिक्षा नीती 2020 आ चुकी है और याद रखिए आपकी 34 वर्ष बाद आई हुई है आपने देखा पहले आपकी 1986 में आई थी दूसरी राष्टी सिक्षा नीती उसे पहले आपकी एक जो पहली सिक्षा नीती थी वो 1968 में आई हुई थी जो 2020 में आई है आपकी 34 वर्स बाद आई हुई है और वैसे भी मैं कहता हूँ कि आपकी पहले आजाना चाहिए था क्योंकि आप जाना हैं कि हम लोग 21 भी सदी में प्रवेश कर चुके है और आप सोचें कि हम लोग आज भी अगर उसी सिक्षा नीती का उपयोग करें 34 साल पुरानी का तो ये लाजबी नहीं नहीं और अगर हमें देश को अपने आगे बढ़ाना है तो इस तरह का बदलाओ लाना भी ज़रूरी है तो आज हम लोग 1968 वाली भी जो सिक्षा नीती है उस पर भी बात करेंगे और 1986 वाली भी जो है उस पर भी बात करेंगे और इसमें जब भी संसुदन हुआ है उस पर भी बात करेंगे और 2020 की जो राष्टिय सिक्षा नेती नईर है उस पर हम लोग बहुत बिस्तार से बात करेंगे एक एक प्वैंट को हम लोग बहुत ही साधार सब्दों में देखेंगे हम लोग यहां भारी भरकम सब्द का यूज भी नहीं करेंगे जो भी इसमें उप्योग होगा उसे बड़े सैल तरीके से बता दिया जाएगा ठीक है तो आप बने रही है और इस तीक क्या लाब हो सकते हैं क्या हानी हो सकते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि एक सिक्के के दो पहली होते हैं तो इसमें भी आप कोई भी काम करते हैं, तो उसके नुकसान भी होते हैं, उसके फायते भी होते हैं, तो इसमें भी हम लोग बात करेंगें पड़ो लिखा है दीवारों पर महनत कस्ता नारा पड़ो पोश्टर क्या कहता है वो भी दोस्त तुम्हारा पड़ो अगर अंद विस्वासों से बाना है चुटकारा पड़ो किताबें कहती है सारा संसार तुम्हारा यह आपके सभधर हासमिक का यह मस्थोर गीत है इसमें ना केबल जीवन की सिक्षा की आवस्तकता बलकि उसके मत को भी रेकांकित किया है इस गीत में आप सभी ने अभी देखा होगा कि आपके देश में पाँच रफैल आए हुए है और बाकी आपके बाद में आएंगे अभ तो आप समझ रहे हैं तब हम लोगों को खुशी होगी क्योंकि अभी तो हम लोगों ने दूसरे देश से खरीदा है तो हम लोगों को जाना खुसियां मनाने की जरूरत नहीं है समझ रहे हैं अब हमारी सिक्षा नीती इस तरह से होनी चाहिए कि हम भी दूसरे देशों पर खरीदने की जरूएत ही ना पड़े और तभी हम लोग आत्मेरवर बनेगी आप ही सोचिए कि अगर हम लोग दूसरे देशों पर निर्वर हैं तो यह आत्मेरवर कब बन सकते हैं कहां तक बन सकते हैं हम लोग तो देखते हैं इस सिक्षा नीती के क्या-क्या फायदे होगी ज नई राष्टिय सिक्षा नीती को मंजूरी थी है करीब तीन दसक के बाद देश में नई सिक्षा नीती आई हुई है इससे पूरवाब की 1986 में राष्टिय सिक्षा नीती बनाई गई थी और 1992 में इसमें संसुधन किया गया था किसमें 1986 वाली में उम्मीद की जा रही है कि ये सिक्षा नीती सिक्षा की छेत में नवीन और सर्वांगीन परिवर्दन की आधार सला रखेगी और विदित है कि राष्टिये सिक्षा नीती 2020 को तेयार करने के लिए विसकी सबसे बड़ी फ्रामर्श विक्रिया एजित की गई थी जिसमें देश के विभेन बर्गों से र समिती की सिफारिशिव की आधार पर सिक्षा तक सब की आसाल पहुंच समता गुडबत्तापूर वहनीता जबाब दही के आधार बूत इस्तम्मों पनिर्मित यह नई सिक्षा नीती सतत विकास के लिए एजेंडा 2030 के अनुकूल है इसका उद्देश 21 भी सताप्ती की आवस सकताओं के इसकूल कॉलेजों की सिक्षा को अधिक समर्ग लचीला बनाते हुए भारत को इक ज्यान अधारित जीवन्त समाज और वैस्विक महासक्ती में बदलकर पितेक चात में नेयत आदूतिये चमताओं को सामने लाना है एक बात और मैं यहां आप लोगों को बता दे हैं याद रखें आपकी 2015 में यह आपकी एक टी आर एस कौन सी? टी आर एस सुबह मन्यम समिती बनी हुई थी लेकिन क्या हुआ कि इसका इसकी जो भी सिपारिश ने थी उसे एक बंद बक्से में डाल दिया गया है यानि कि उसकी सिपारिशों को सरकार द्वारा नहीं मानी गया है फिर आपकी 2017 में के कस्तूरी रंगन सम्ती बनती है याद रखें इस सम्ती को के कस्तूरी रंगन सम्ती बनती हो यह जून कम जून 2019 में ये अपनी रिपोर्ट सरकार को जो भी उसकी मसोदा होता है पिस्ता होता है उसे सौपती है 2019 में ठीक है उसी की सिफारिश पर इस राष्टिय सिक्षा नीती को लाए गया है तो इसे याद रखे और इसमें जो बात की जारी की सबकी पहुँचो यानि की इसमें न गरीब छूटे न आप सोचेंगी अगर कोई किसी की आलतिक किसी की कराब है तो वो सिक्षा से बंचित रह जाए ऐसा नहीं उसे भी समान सिक्षा मिलने की गुडवत्तापूर सिक्षा यानि की बहुत अच्छी तरह से सिक्षा मिलना उसे और आराम से वो बहिन कर सके और जवाब दे ही इस तरह से सिक्षा मिल दी चाहिए अब यह आप देखते हैं कि स्कूलों का क्या हाल है अब बहुत कुछ चिज में बदवाल लाव भी किया गया है क्या क्या किया गया है उसे हम लोग आँगे बात करते हैं राष्टिय सिक्षा की विकास यात्रा को हम लोग बात करते हैं तो राष्टिय सिक्षा नीती 1968 सुतंद बारत में सिक्षा पर यह पहली राष्ट नीती कुठारी आयोग की सिफारिसों पर आधारित थी याद रखिए 1968 की जो राष्टी ये सिक्षा नीती थी ये हमारे देश की पहली सिक्षा नीती थी वो ये कुठारी आयोग की सिफारिस पर आई हुई थी ठीक? सिक्षा को राष्टी अमहत का विसेगोसित किया गया था इसमें 14 वर्स की आयू तक कि सभी बच्चों के लिए अनिवारी सिक्षा का लर्च और सिक्षकों को का बहतर पिसीक्षण और ये विधा पर फॉकस दिया गया था ये मुझे लगता है कि बहुत बढ़िया किया गया था लेकिन इसमें कुछ कमिया रही एक तो सिक्षकों को बहतर पिसीक्षण नहीं दिया गया और दूसरा बच्चों के जो भी बच्चे थे उनके एडविशन पर जानदा जोर भी नहीं दिया गया समझ में है क्योंकि आपने देखा है उसके बाद भी हमारे देश में एक बहुत बढ़ा तक्का सिक्षा से चूटा रहा नीती ने प्राचीन संस्कित भासा की सिक्षण को प्रोसाहित किया जिसे भारत की संस्किती और बिरासत का एक अनिवार हिसा माना जाता है सिक्षा पर केंदरी ये वजट 6.30 व्याय करने का लक्ष रखा गया है मादमिक स्थर पर तिरीभासा सूथ लागू करने का अहान किया गया याद रखी ये 6.30 याद रखी कुठारी आयो जब कुठारी आयोगा आया उसने पहली राष्टिय सिक्षा निती दी तब ही कह दिया कि 6.30 हमारी जो भी जीडीपी है उसका 6.30 हिस्सा सिक्षा पर खर्च होना चाहिए लेकिन आपने देखा है कि 2.30 से 3% ही अभी तक 2019 की बात कर रहा हो ढाई पिती सती खर्च, ढाई तीन पिती सती खर्च कर पाई है हमारी सरकार और आप सोचिए कि किसी भी छित में अगर हमें विकास पाना है तो सिक्षा हर छित में जरूरी है अगर आप लोग समाज को सिक्षित कर देते हैं और अच्छी तरह से सिक्षा और स्वास्त की विवस्ता देते हैं तो हमें कुछ उन्हें और मदद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो अपना रोजगार खुद पैदा कर लेंगे, अपना रोजगार तो पैदा करेंगे ही, साथ में और भी 2-4-10 रोजगार देते रहेंग आपका पड़ोसी है, कौन सा, भूटान, भूटान का पता है आपको, 7.5 पितिसत, GDP का खर्च करता था, भूटान के बाद जिम बॉंबे देखो, स्वीडन देखो, और 7 पितिसत आपका कोष्ट, रिचा, रिका, फिलेड, 6 पितिसत आपका कजाकिस्तान, साउथ अपीका, रखिये हमसे जो गरीब देश हैं, वो भी हमसे जानदा सिक्षा पर खर्च करते हैं, GDP का अपना, समझ रहे हैं, तो सिक्षा का महत्त तो है, लेकिन हमारे देश की जो भी राजनिता रहे हो, या आप जहां भी कमी रही हो, हमने 6 पितिसत कभी खर्च नहीं किया है, और बना रहे होते हैं, हमारे आप खुद इंजिनियर होते हैं, बहतर होते हैं, अभी आप देखते हैं कि आपके आप जो भी बहतर डॉक्टर रहते हैं, बहतर इंजिनियर रहते हैं, और बहतर अर्थ सास्त्री रहते हैं, वो सभी दूसरे देशों में जाकर काम करने लगते है या तो मुलेचर लगता है कि उनकी एसाब से हैं बेवस्तानी एकट्टी कर पा रहे हैं हम लोग बेवस्तित कर पा रहे हैं क्योंकि आपने देखा है अब जीत बनाजी को ले लिजे पर चाहे रह गुराम राजम साभ को ले लिजे वो दूसरी जागा पढ़ा रहे हैं, दूसरी जागा दूसरी देश में सलाय दे रहे हैं आप सोचे कि आपका अमेरिका उनकी सलाय ले रहा है और हम लोग उनकी सलाय नहीं ले पा रहे हैं तो कही न कुछ न कुछ तो कमी है हमारे देश में अब बात करते हैं राष्टिय सिक्षा नीती 1986 इस नीती का उद्धिस आसमांदाओं को दूर करने विशेस रूप से भारतिय महलाओं अनुसूचित जन जातियों अनुसूचित जाती समूहों के लिए सेक्षे काउसर की बरावरी करने पर विशेस जोड़ दिया गया क्योंकि आपने देखा है आजादी के बाद ये तीनों बर्ग बहुत पुरी तरह से प्रभावित थे और सिक्षा से ये लोग बंचित थे भारतिय महलाओं को आपने देखा है कि अभी भी उनके साथ भेदवाओं की आ जाता है तो उस समय की तो आप बात आप सोच सकते हैं अनुसूचित जाती की और अनुसूचित जन जातियों का यही हाल था तो इन्हें भी बराबरी का अधिकार देकर सिक्षा गहन करने के लिए विसीश जोड़ दिया गया इस नीती ने परात्मेक स्कूलों को बहतर बनाने के लिए ओपरेशन ब्लेक बोर्ड लॉंच किया यह 1986 की बात है ठीक है उसी नीती के इंतरगर इस नीती में इंद्रा गांधी राष्टिय मुक्त विस्विध्याले के साथ ओपन यूनिवेसिटी प्लाली का भी विस्तार किया गया ग्रामीड वारत में जमीन इस्तरपर आर्थिक और सामाजी विकास को बढ़ावा देने के लिए मात्मा गांधी कि दर्सन पराधारित ग्रामीड विस्विध्याले मॉडल निर्माण के लिए नीती काहन किया गया याद रखी अगर गांधी जी आपके 1950 तक जिंदा रहते आपने सुन देखा है कि 1948 में आपके गांधी जी की अध्या कर दी जाती है अगर मुझे लगता है 1950 तक रहती तो वो समीधान में उसी समय आप ग्रामीड चित्रों में सुन द्यालेंड की विबस्ता बेहतर कर देती और जो आपका आपने देखा है कि 2002 में जाकर आपको सिक्षा कदिकार मिला हुए है मौली कदिकार में आर्टिकल 21 का जोड़ा गया है तो आप सोचिए उसी समय मुझे लगता है कि जोड़ दिया जाता है क्योंकि वो उस ग्रामीड चित्रों को जानदा जोड़ देती थी और आप सोचते हैं आप भी जानते हैं कि अगर हम लोग गरामीड छेत्रों को छोड़ने उसी हालत में तो आँगे बढ़ पाना मुस्किल है क्योंकि एक बहुत बड़ी जन्संग क्या हमारी गरामीड छेत्रों में निवास करती है राष्टिय सिक्षा नीती में संसोधन किया गया 1992 में इसे भी देख लेते हैं राष्टिय सिक्षा नीती 1986 में संसोधन का उद्देश देश में बेवसायक और तक्नीकी कारिकरों में प्रवेश के लिए अखिलवारतिय आधार पर एक आम प्रवेश परिच्छा एवजित करना इसमें सामिट किया गया Engineering Architecture कारिकरों में प्रवेश के लिए सरकार ने राष्टिय स्तर पर सहिप्त प्रवेश परिच्छा यानि कि JE और अखिलवारतिय इंजिनरिंग प्रवेश परिच्छा यानि कि आपका AIEEE तथा राज्जिस्तर की बात करें राज्जिस्तर की जोड़ी संस्थान थे इनके लिए राज्जिस्तर ये इंजिनरिंग प्रवेश परिच्छा ने रिधारित की गई यानि कि इनमें प्रवेश पाने से पहले इस तरह की परिच्छाएं देने की जरूरत बढ़ती थी आपने भी जब कॉलेज में कहीं एडवीशन लेते हैं तो उसके पहले भी आपने देखाओं को कही बार आप लोग पेपर देते हैं उसके अभी बापकों पर सारी रिक मांजिक और वित्य बोज को कम करने की समस्त्याग को भी हल कर किया गया अब बाद याद रखे और 2002 का भी आप लुक 86 वे समिधान संसोधन को भी याद रखे उसमें आपका सिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार मना दिये गया सिक्षा नीती में परिवतन की आखिर आवसकता क्यों पड़ी क्योंकि आप जानते हैं कि आपको अगर कोई चीज जरूरत ना पड़े तो आपकी कोई काम नहीं करेंगे तो कुछ जरूरत तो पड़ी होगी तभी तो ए सिक्षा नहीं सिक्षा नीती आई हुई है क्योंकि आप देख रहे हैं किस तरह से विस्व बदल रहा है पूरी दुनिया बदल रही है अमेरिका कहां पहुँच चुका है हम लोग अभी भी उनी पुराने जंजटों में फसे हुए है अन देशों को देखिए बो कहां से कहां पहुँच चुके हमारा पड़ोसी देख लीज़े चाईना आज हम लोग चाईना में सोचिये इतनी टेक नोलोजी है चाईना में कि हमारे हैं अगर 5 पॉन बेख रहे हैं टूतल तो उसमें से 4 पॉन आपके चाईनीग हैं तो कुछ तो मतलब है चाइना में तभी तो आगे पड़ा है कहा जा रहा है कि कुछ आने में आले दिनों में चाइना को हम लोग GDP के मामले में पहले नमबर पदेखेंगे यानि कि अमेरिका को भी पीछे छोड़ देगा और महासक्ति बन जाएगा तो कुछ तो बात है आप समझे यह बनना आपका 1947 में देशा आजाद होता है और चाइना आपका 1949 में जाकर आजाद होता है दो साल बाद आपसे आजाद होता है फिर भी आपसे आँगे निकल रहा है सिक्षा की गुडवत्ता को बढ़ाने यानि कि जो भी सिक्षा है उसे बहतर गुडवत्ता की देना नवाचार और अनुसंदान को बड़ावा देने के लिए नई सिक्षा नीती की आवस्सकता थी बारती सिक्षड विवस्तार की बैसविक इस्तर पर पहुंच सुनेशीत करने के लिए सिक्षा के बैस्विक मानकों को अपनाने के लिए सिक्षा नीती में परिवत्तन की आवस्सकता है अब हमें याद रखिए पढ़ना सही है हमें अपना धरम के बारे में सही पढ़ना है लेकिन आप में बिख्यान के बारे में बड़े अच्छी तरह से खोच करके पढ़ना ये भी ज़रूरी है क्योंकि आध दुनिया देख रहे हैं आप लोग की बिख्यान पर ही आधारीत है आधिकतर टेक्नोलोजी आप लोग देख रहे हैं तो इसे भी हमें ज़रूरी है और बहुत अच्छी से लाना अब आपको बताएं कि राष्टिय सिक्षानीती जो 2020 की आई इसके प्रमों के बिंदू बता देते हैं राष्टिय सिक्षानीती 2020 में सिक्षा की पहुच समता गुडवत्ता और वही निता उत्तरदायत जैसे मुद्दों पर विशेस द्यान दिया गया है नई सिक्षानीती के तहित केंद राज सरकार के सहयोग से सिक्षा चेत पर देश की जीड़ीपी के 6,37 हिस्से के बरावर निवेस का लक्ष रखा गया है आप समझे नहीं है आप लोग आज जाके आप सोची कि 1968 में जाकर 6,37 का लक्ष रखा गया था को ठारी आयोग जाके द्वारा उसे हम लोग आज तक खर्ष नहीं कर पाए हमारे जो पड़ोसी हमसे जो गरीब है वो हमसे जांदा अपनी सिक्षा पर खर्ष कर रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि सिक्षा का कितना महत है और हम लोग अभी भी 6% तक खर्ष नहीं कर पाए हैं 2019 की बात करों तो 3% तक 2.5 से 3% तक हम लोग आज तक खर्ष कर दिया हैं सिक्षा पर तो अब लक्ष रखा जा रहा है छेपी 30 सत्का नई सिक्षा नीती के इंतगत मानव विकास संसाधन विकास मंत्राले जो मानव संसाधन विकास मंत्राले था M.H.R.D. इसका नाम बदल कर आपका सब्द से ही आपको पता नहीं चलता हुगा कि यह कौन सा मंत्राले क्या क्या होता है इसके अंतर लेकिन अब आपको पता चलेगा कि यह सिक्षा मंत्राले यानि कि सिक्षा का बूरा काम यहीं मंत्राले समालेगा अब बात करते हैं इसमें क्या-क्या आखिर पॉइंट हैं जो हम लोगों को जानना है सबसे पहले चलते हैं हम लोग प्यारंबीक सिक्षा से संपन्तित क्या बदलाव किये गए हैं आखिर प्यारंबीक सिक्षा में आखिर क्या बदलाव किये गए हैं तीन वर्ष से आट वर्ष की आयू के बच्चों के लिए सेक्षडिस पार्ट करम का दो समुव में बिवाजन किया गया है तीन वर्ष से छे वर्ष की आयों के बच्चों के लिए आंगनबाडी, बालो आटिता, प्री स्कूल, कि माध्यम से मुक्त, सुरक्चित, गुडवत्त पूर, प्यारंबिक बाल, अवश्ता देख बाल, और सिक्षा की उपलब देता सुनिश्चित करना यहां एक आपका आपने देखा है कि एक बड़ा ही फॉर्मूला दिखाएगा रहा है, कौँ चाहिए फॉर्मूला, 5 पिलस 3, पिलस 3, पिलस 4, अब 5 पिलस का समझ में आया आपको, जो पिथम तीन बरस होंगे, 5 मतलब 5 साल, ठीक है, इसमें जो भी पिथम 3 साल होंगे, उसमें आप देखेंगे कि बच्चे को आपका आंगनबाड़ी इस तरह की पैरंबिक बाल वस्ता देखवाल की जाएगी, उसके बाद आप देखेंगे कि 1 और 2 और बच्चती है, कप्चा 1 और 2 इस तरह से टोटल आपकी 5 साल हो जाएग ठीक है, तो इसे याद रखिए, पहले 3 साल में बच्चे आंगनबाड़ी में प्रे स्कूलिंग सिक्चा यानि की आंगनबाड़ी में पढ़ सकेंगे, फर अंगले 2 साल मतलब कप्चा 1 और कप्चा 2 में बच्चे स्कूल में पढ़ेंगे, इन 5 सालों की पढ़ाई के लिए LKG, फर UKG, तो यह 3 साल हो गए, ठीक है, उसके बाद 2 आप देखते थे कि 1 और 2, इस तरह से टोटल 5 हो जाते थे, हो जाते थे यानि, तो इस तरह से 5 हो 3, 8 साल तक के बच्चों के लिए इस इक्चा विवस्ता की गई है, और इसे foundation stage किया गया है, क्योंकि आप जाते ही, foundation stage stage का ही मतलब होता है, कि उनकी new बनाना, यानि कि उन्हें अच्छी तरह से उनकी दिमाग को विक्सित करना, इसमें कोई आपकी परीक्चा नहीं होगी, याद रखिए, परीक्चाओं का बोज नहीं रहेगा, बस बच्चों को एक समझाए जाएगा, अच्छी तरह से, समझे यह रहेगा, फिर हम लोग चलेंगे आपकी 6 वर्स से 8 वर्स तक की बच्चों को परात्मिक बिद्ध्याले में कक्चा 1 और 2 सिक्चा पिदान की जाएगी, ठीक है, यह आपका 3 से 8 वर्स हो गया, परात्मिक शिज्जा को बहु हिस्तरिये खेल, गति विदी आधारित बनान इस तरह सी गतिविदियों में सामिल किया जाएगा, और कहा जाता है कि जो भी बच्चे का दिमाग होता है, शुरू में कहते हैं कि उन्हें जो भी करना है करने दीजे, क्योंकि उससे उनका दिमाग खुलता है, लेकिन हम लोग अधिक तर क्या कर रहे थे, कि अपने सिक्षा का जोड़ना दिया जाए उस पर जो आपका NEP यानि की नई सिक्षा नीती है और MHRD द्वारा जो मंत्रा लाए इसके बुनियादी साक्षर्ता और संख्यात्मक ज्यान पर एक राष्टी मिसन की स्थापना की मांग की गई है इसके लिए क्योंकि अभी देखते हैं आप लोग कि क्या हाल रहता है और एक बात हमेशा याद रखिए फिर आपका मैंने बताया था ना कि 5 पिलस 3 3 का मतलब है की 4, ककछा 3, 4, 5 ठीक है नई सिक्षा नीती 2020 में कक्छा 5 वी तक की सिक्षा में मात्वासा इस्थानी है फिर छेत्री भासाओं को अध्यापन की मात्यम की रूम में अपनाने पर बल दिया गया है साथी सनीती में मात्वासा को कक्षा आटवी और आंगे की सिक्षा के लिए भी प्रात्मिक्ता देने का सुजावी दिया गया है सीधा सा कहने का मतलब यह है कि आपका जो भी कक्षा दो तर्खोगा है यानि कि उसमें आपका बच्चे को खेल खून दिस तरह गी विवस्थाई करवाइ जाएंगी उनका दिमाओ का एक दिमाओ में विस्तार हो यानि कि ऋनकी दिमाओ क्या बिकसित हो पढ़ने के लिए कक्षा 3 भी से कक्षा 5 भी तक की परिक्षाओं में आपको मात्वासा जो भी आपकी मात्वासा या इस्थानिय भासा हो या च्छे 3 भासा हो उसमें अध्यापन की मात्वासा की रूम में अपनाने पर बल दिया गया यानि कि अग्रेजी का पांच भी तक मत नहीं रहेगा आगे हम लोग बात करेंगे इस पर भी एक समस्या ये कुश्चेंस लग रहा है सो समझ में आएगा लेकिन अभी कहा जा रहा है कि कक्छा पांच भी तक की जो भी सिक्छा हुई वो आपकी मातवासा यानि कि स्थानिय भासा में जो आपको बहतर लगेगी या समझ में आएगी उसमें अध्यापन की मात्यम से किरू में बल दिया जाएगा साथ ही इस नीती में मातवासा को कक्छा आट भी और आगे भी जारी रख सकते हैं तो जहाँ दे दिया गया है आँगे रख सकते हैं ठीक है आप चाहें तो इसकी उगल और उच्ची सिक्छा में चात्रों के लिए संस्कित और अन्र प्राचीन भारती भासाओं का विकल्फ उपलब्द होगा परंतविसी भी चात परभासा के चुनाओ की कोई बाधता नहीं होगी समझ रहे हैं इसमें मतलब कोई बाधता नहीं है कि आपको ये सब्जेक्ट चुनना ही है या इस भासा में आपको पढ़ना ही है और एक बात और इसमें आपने देखा है कि आपकी प्राचीन भारती भ इस नीती में प्रिस्तावी सुधारों के अनुसार कला और विज्ञान, बेवसाइक और सेक्षडिक विश्वों एबं पाठकरम पाठितर गतिविदियों की बीच बहुत अंतर नहीं होगा। कच्चा चटवी से ही सैक्षिक पाठकरम में विवसाइक सिक्षा को सामिद कर दिया जाएगा। इसमें इंटर्ण सिर्प की विवस्ता भी कर दी जाएगे। देखिए फिर से बता देता हूँ 5 पिलस 3 पिलस 3 और पिलस 4 आप लोगों ने देखा था ये। तो इसमें आपका 5 साल सुरूं के फिर आप देखेंगे कच्चा 2 भी तक इसमें सामिद रहेगा। फिर आपका 3, 4, 5, 5 कच्चा 5 भी तक इसमें सामिद हो जाएगा। तो एक बात आप लोगों के याद रखेंगे कच्चा 5 भी तक जो भी सिक्चा होगी वो मातवासा में दी जाएगी आपकी। और कच्चा चटवी से आप समझते हैं जो कंप्यूटर की कोडिंग होती है और बाकी की जो वेवसाइक सिक्चा हैं दी जाती हैं तो कच्चा चटवी से ही आप सुरूं कर दी जाएगी यानि कि कहने का मतलब ही कि आप हमारे देश में जो भी बच्चे होंगी उन्हें कच्चा चटवी से ही बिज्ञान को बेतर तरीकी से समझाने लगते हैं आप देखेंगे कि बेवसाइक सिक्चा को सुरूं सही पड़ान लगते हैं टेकनोलोजी इस तरह की कंप्यूटर सभी सिक्चा सामिल कर दी जाती है कच्चा चटवी से तो यही हमारे देश की नई सि सिक्षन परिशद द्वारा इसकूली सिक्षा के लिए राष्टिय पाठकरम रोपरे का तियार किया जाएगा जो NCEIT है ना NCEIT इसके द्वारा इसकूली सिक्षा के लिए राष्टिय जो भी सिलेवर्स होगा वो तियार किया जाएगा याद रखिए चात्रों की समख विकास की लक्ष को ध्यार में रखते हुए कक्षा दस्वी और कक्षा बार्वी की परिक्षाओं में बदलाव किया जाएंगे इसमें भविस्थ में सेमेश्टर और बहु विकल्पी पिसन अधी जैसे सोधारों को सामिल किया जाया कहने का मतलब है कि जो आप देखते थे एक साल में फाइनल पेपर होते थे उन्हीं से अमारा रजल्ट बनता था कक्षा दस्वी में कक्षा बार्वी में जैसे आप लोग कई राज्यों में आप लोग बोर्ड पर इच्छा कर देते थे तो उसमें आप आपकी एक साल में ना होकर 6-6 महीने के आपकी सेमेश्टर आप लोग अभी VSE में देखते होंगे, VA में देखते होंगे सेमेश्टर होते हैं ना तो उन्ही जैसी बात परावधान आप इसमें भी किया जाएगा कप्चा दसवी और बारवी में चात्रों की प्रगति के मुल्यांकन के लिए मानक नेटारन निकाय के रूमे परक नामा के एक राष्टी आकलन के इंद भी किस्थापना भी किये जाएगी चात्रों की प्रगति के मुल्यांकन और चात्रों को अपने भाविस्थे से जोड़े नेड़े लेने में सहायता प्यदान करने के लिए किंतिम बुद्धी मता आप समझ रहे हैं आजकल देख रहे हैं कि दुनिया फूरी इसी पर artificial intelligence पर जोड़ दे रही है आधारी software का प्रियोग भी किया जाएगा अब बात करते हैं सिक्षा विवस्था से संबंदी सुधार की बात करें तो सिक्षकों की निवक्ती में प्रभावी और पारदर्सी पिक्रिया का पालन और समय समय पर लिये के कार पिदर्शन आखलन की आधार पर पदोड़निती की जाएगी आपने देखा होगा कि अगर आप लोग जब भी सिविल सर्विस की तैयारी करते हैं तो आपको ऐसी याइटी पढ़ने के लिए कहा जाता है क्यों कहा जाता है अपने राजनिती के बारे में, भोगोले किस्तितियों के बारे में और आपने बाकी MP बोर्ड देख लीजे, यूपी बोर्ड देख लीजे इसमें आपने देखा होगा कि अलग-अलग तरह की किताबें रहती थी और याद रखे, जो नई राष्टी निती है प्राइवेट स्कूलों में भी सभी स्लेवस एक ही रहेगा फिर चाहे सरकारी स्कूल हो, प्राइवेट स्कूल हो फिर चाहे MP का हो, बिहार का हो या फिर उत्तरपिदिस का किसी भी राज्य का हो सब में आप एक ही रहेगा बस यह ही है कि MP में अलग मात्वासा है तो वो अपनी मात्वासा में उसका सिख्चा ग्यहन कर पाएंगे शुरू में 5 साल के लिए बता रहा हूँ और उसके बाद दूसरे राज्यों में वो अपने में और याद रखी एक बाद दो और हमेशा याद कि ये पाट क्रम अब हमेशा एक ही रहेगा अब ऐसा नहीं है कि आप अगर बिहार में जा रहे हैं तो अलग पड़ेंगे मद्वितिस में जा रहे हैं तो अलग पड़ेंगे हर जगह एक ही से लिवस लागू होगा ठीक है ये भी अच्छा हुगा क्योंकि आप समझते थे हैं आपको यूपी में यी पढ़ना होगा और आप यूपी में रहे कर तैयारी कर सकते थे अपने बॉर्ड परीक्चा की या किसी भी परीक्चा की लेकिन आप देखेंगे आप लोग कि आप किसी और राज में अगर आप रह सकते हैं वहाँ आपको सुभधाय मिल रही होगी 2030 तक अध्यापन के लिए नियुन्तम डिगरी यानि की अध्यापन यानि की सिख्छक के लिए चार वर्सी ये की कि बीएड डिगरी का होना अनिवार किया जाएगा अगर सिख्छ होगी geldi यानि की उच्य सिख्छ करें तो नई राष्टी जो सिख्छ नीती ये 2020 इसके तहत उच्छे सिक्षड संस्थानों में सकल नामंकन अनपात को आपका 26.3, 2018 से बढ़ाका 50.3 तक करने का लक्ष रखा गया है इसके साथ ही देश के उच्छे सिक्षड संस्थानों में 3.5 करोण नई सीटों को जोड़ा जाएगा यानि कि नई सीटें बनाई जाएगी एक बात याद रखि HEY, सकल नामंकन अनपात का यह मतलब है कि आपने देखा हुआ कि जब आप सुरू में सिक्षा में जाते हैं तो अच्छे अनपात रहता है यानि कि बच्छे काफी संख्या में रहते हैं लेकिन जैसे ही आप लोग उच्छे सिक्षा में जाएंगे इसनातक पाठकरम में मल्टी, पल, एंटरी, एंड, एकजिड विवस्था को अपनाया गया है। इसके तह तीन या चार वर्स के इसनातक पाठकरम में चात्र, कई इस तरप पाठकरम को छोड़ सकेंगे, और ने उसी के अनरूप डिगरी या प्रमाटपत पे दानों मिलता होगा। कहने का मतलब है कि आज आपने छोड़ दी, एक साल करके आपने छोड़ दी, तो आपको क्या मिलेगा? एक आपको प्रमाटपत मिल जाएगा, क्या मिलेगा? प्रमाटपत मिलेगा, कि इस बच्चे ने एक साल पढ़ा है इसे, ठीक है? और अगर आप दो साल पढ़ते हैं, आप छोड़ते हैं तो डिग्री मिल जाएगी अगर चाल साल की इसनातक है और आपने तीन वर्स बाद छोड़ दी तो आपको डिग्री मिलेगी ठीक है एक बर्स के बाद प्रमापद दो वर्स के बाद एडवांस डिप्लोमा तीन वर्स की बाद इसनातक की डिग्री तसा चा साथ इसना तक आपको दिया जाएगा ठीक है एवी आगाच्छी विवस्ता है कम से कम अगर आपको ने एक साल कहीं पड़ा है तो उसका कम से कम डिप्लोमा तो मिलेगा प्रमारपत तो कुछ रहेगा आपके पास समझ रहेगा बिभिन उच्छ सिप्चर संस्थानों से कि जाएगी कहने का मतलब यह है कि आपको एक बैंक में आप खुलते हैं ना बैंक में काता तो उसी तरह की विवस्ता की जाएगी आपकी ठीक है समझ में आए और नई सिख्चा नीती के तहट एमफिल कारिकरम को भी समाप्त कर दिया गया है कहने का मतलब यह है कि अभी बाद ही आप लोग PhD कर बाते थे लेकिन अब आपको देखने को मिलेगा कि आप MA करें या फिर MSC करें उसके बाद भी आप लोग PhD कर सकेंगे इस परिक्चा को पूरी तरह से कतम कर दिया गया है बात करते हैं भारती यह उच्चे सिक्चा आयोक की अगर हम बात करें तो चिक इने चोड़कर चिकिस्सा और कानूनी सिक्चा को छोड़कर हो सकता है बाद में इने भी सामिल कर दिया जाए लेकिन अभी फिलाल इने दोनों को बाहर रखा गया है और सभी उच्चे सिक्चा के लिए एक एकल निकाय मतलब एक ही संस्था या आयोक का गठन किया जाएगा सभी की देख राख करने के लिए जो ही सी आयोगा कि कारेओं के प्रभावी और पिदर्शीता पूर्ण निस्वादन के लिए चार संस्थानों निकायों का निर्धारन भी किया गया है बीनिवन हेतू राष्टी उच्चतर सिक्चा नियामकी ये परिशद होगी मानक निर् पित्यायन परिशद इसमें सामिल की जाएगी देश में IIT और IIM के समकच बैस्वीक मानकों की बहु विश्यक सिक्चा एवं अनुसंधान विश्य विद्याले की स्थापना भी की जाएगी ठीक है इसमें भी अब हम लोगों ने प्रावधान तो बहुत कुछ देख लिए हों कि क्या-क्या बदल आया है क्या-क्या आपने देखा है कि सुरू में आपकी कप्छा दोवी तक पास साल यानि की आठ साल तक क्योंकि आप देनते हैं थी तीन साल में आपके यहां आपके बच्चों का एड खूंद इस तरे की बिवस्ताइं की जाएगी और जो आपका कक्छा पांच भी तक होगा यानि की पांच पिलस तीन तो इसमें कक्छा आपका तीन चार पांच इसमें आपका मातवासी यह भासा में सिक्चा की बिवस्ता की जाएगी यानि कि जो भी आपकी इस्तानिये भा इस तरह की विवस्ता की जाएगी उसके बाद 4 पिलस 4 यानि की कहने का मतलब है कि 9, 10, 11, 12 इसमें आपका एक आप देखेंगे कि जो 10 भी बारवी की अभी बोर्ड परिक्चा होगा करती थी इसमें आप सेमेश्टर बदल जी जाएगे यानि की सेमेश्टर में इसकी परिक्च करवाई जाएगी ठीक है और विकल्पिक विसन में भी हो सकता है इसका आँगे देखेंगे जो भी सलेवस आएगा उसे साबसे हम लोग बात करेंगी लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि इसमें आखेर चनौतियां क्या-क्या है क्योंकि नई सिक्षा नीती आ गई तो इसमें प्रॉब्लम में भी यानि की समस्या है यानि की सीमाएं भी होंगी चनौति भी इसके सामने कई तरह की देखने को मिलेगी एक सबसे पहले आप चनौति देखेंगी कि आप सोचिए कि आज पूरी दुनिया अग्रेजी मतलब इंगलिस पर जोर दे रही है क्योंकि आ आपको समझ में आएगा बिल्कुल नहीं तो लेकिन याद रखिए यहां आपका मतलब आपको एक सलाय दी गई ऐसा नहीं कि पूरी तरह से आपको मानना ही पड़ेगा कि आपको मातवासा में ही सिक्षा पराप्त करनी है आप चाहें तो वहां अंग्रेजी भी ले सकते हैं नई सिक्षा नीती में बिदेसी विस्विध्यालेयों के प्रवेस कमार्ग पिसस्त किया है विविन ने सिक्षा विदों का मानना है कि बिदेसी विस्विध्यालेयों के प्रवेस से भारतिय सिक्षर विवस्ता महिंगी होने की संभावना है पैडाम सरूप निम्नवरक के चात्रों के लिए पुच्छ सिक्षा पराप्त करना चौनावती पूर्ण हो जाएगा कहने का मतलब यह है कि आप सोचिए कि अगर कोई दूसरे दिस्क हमारे याई स्कूल खोलता है समझ रहे हैं तो उसमें हमारे याई के जो एक बहुत सिक्षकों का पलायन विदेसी विस्विध्यालेयों के प्रिवेसी भारत के दक्ष सिक्षक भी जो टीचर होंगे इन विस्विध्यालेयों में अध्यापन ये तू पलायन कर सकते हैं क्योंकि आपने देखा है कि अगर जो बाहरी स्कूल होंगे ये अगर महेंगे होंगे तो सिक्षकों को भी वहतर सैलरी देंगे, बेतन देंगे, तो सिक्षक आप देखेंगे कि वो वहतर सैलरी के लिए कि वो आकरसित होंगे सिक्षा का संस्किती करण दच्छन वारती राज्यों में आरूप है कि तरी भासा सूत्य से सरकार सिक्षा का संस्किती करण करने का प्रयास कर रही है संसत की अवहिल्ला क्या है? संसत की अवहिल्ला बिपक्च का आरोख है कि भारती सिक्षा की दिशा दसा और दिशा तैय करने वाली इस नीती को अनुमती देने में संसद की पिक्रिया का उलगन किया गया है पूरो में राष्टी सिक्षा नीती 1986 भी संसद की द्वारा ही लागू की गई थी कहने का मतलब यह है कि आपने देखा है कि कोई भी कानून हमारे आता है कुछ भी नया होता है तो उसे संसद मिलाया जाता है राजसभा लोगसभा आप देखते हैं उसके बाद ही लागू होता है लेकिन इसमें आपने देखिया कि एक किसी और की सिफारिस लेकर मसोदा दूसर ओर नेतै किया है, और सरकार ने इसे ठोफ दिया है, यानि कि सभी को इसमें नहीं लिया गया, इस पर कोई चर्चा भी नहीं हुई है खुली सांसत में, तो इस पर भी आरोप लगा रहा है, मानव संसाधन का आभाव वर्तमान में प्यारंवीक सिक्षा की छित में कुसल सिक्षकों का आभाव है ऐसे मेराष्टी सिक्षा नीती 2020 कित है प्यारंवीक सिक्षा ये तो की गई विवस्ता के किरियानमेन में बेभारी की समस्याएं देखने को मिलीगी तो एक कहानी है आपकी सिक्षा नहीं जो सिक्षा नहीं ती है एक बात और याद रखिए जो आपकी शुरू में जो रहा होएगा वो foundation stage रहेगा और pre-pattery stage सर्डि जो प्रीडरिस से चटवी से कखचा है न मुज़ने सानफे snacks जो उसकी और जो सेकंडर्य in टकी राएगी और याद रखिए इसमें आपको बिसों की अध्यान कराए जाएगा और बिसों को चुनने की आजादी भी आपके पास होगी एक बात और मैं बता ना भूल चुका हूँ आप लोग अगर आप लोग दसो बारवी में आर्ट लेते हैं तब भी आप साइंस पढ़ सकेंगे आँगी चलकर अभी क्या आपने देखा होगा कि अगर आपने आर्ट से बारवी की है तो आप साइंस से कुछ भी नहीं पढ़ सकते थे ऐसा नहीं कि आप लोग इंजिनिरिंग कर सकें अगर आट लिये इसके लिए आपको बारवी में मैथ लेना जरूरी रहता था इस तरह की विवस्थाइं भी इसमें कटम कर दी गई है अब आट वाला बच्चा साइंस पढ़ सकता है और साइंस वाला बच्चा आर्ट पढ़ सकता है यह भी अच्छी बिवस्ता की गई है और एक बात और हमें इसा याद रखी है मानो संसाधन विखास बंदराल है जो MHRD मेंने मंतरा ले था इसे भी बदल कर आपका सिश्चा मंतरा ले कर दिया गया है यह भी बढ़िया है आपका और इस तरह से आपका काफी इतनक बदलाव हो चका है आप देखिए जब से यह लागू होगा और जब से पाटकरम इस सामिल होगा तब हमें देखना होगा किस तरह से इसमें बदलाव किया जा रहा है और कहां इस तक यह समझ में आ रहा है सक्से जो रहा है, उसी समय में देखने को मिलेगा, अभी हम यह नहीं कह सकते हैं कि इसमें क्या होगा फैल होगा, या सही होगा, उसी के समय हम लोग बात करेगे, ठीक है? मुझे लगता है आपको भेहत वे समझ में आ गया होगा जो भी सवाल हो मुझसे बताते रहिए